दोस्तों बच्चन में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर आप एंड्रॉयड फोन चलाते हो ना तो ये जबरदस्त खुफिया एप्लीकेशन आपके एंड्रॉयड फोन के अंदर डेफिनेटली होना ही चाहिए, नहीं तो फिर बेकार है एंड्रॉयड फोन को यूज करना। क्योंकि दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है इतनी खतरनाक एप्लीकेशन है, यदि आप इसका काम जान लेते हो ना तो आपका माइंड को ब्लॉक कर देगा, हंड्रेड परसेंट चौंकने वाले हो और मेरे कॉमेंट के अंदर बोलेंगे कि काश ये एप्लीकेशन जो है ना आप लोगों को पहले बताना चाहिए था, क्योंकि ये एप्लीकेशन का जो काम जो है ना देखने के बाद आपके मुंह से निकलेगा वाह क्या आपने एप्लीकेशन बताया, लेकिन आप लोग को पहले बताना चाहिए था। अगर दोस्तों इस एप्लीकेशन का काम जानना चाहते हैं कि कौन सी है, इसका क्या फायदा होंगे, वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत कीजिएगा। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं कर लेता वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम sitare और आप देख रहे hoga toga YouTube चैनल। दोस्तों यदि जानना चाहते हैं ये जो लाइक वाला बटन देख रहे हैं ना, लाइक करके बिल्कुल सपोर्ट करना, क्योंकि बिल्कुल फ्री होता है। लाल वाला बटन क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल पे क्लिक कर ऑल पे कर देना, इस वीडियो को शेयर करना, कमेंट के अंदर आपको जो ना best App लिख देना होगा, ठीक है। तो बस ये छोटी सी काम करने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहले एप्लीकेशन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना होगा। दोस्तों बेसिकली ये एप्लीकेशन का क्या काम है मैं आपको बता देता हूं, बिल्कुल खतरनाक एप्लीकेशन है जो आप सोच भी नहीं सकते हैं। दोस्तों ये जो लास्ट वाला जो बटन देख रहे हैं ना, हाइड ऐप होगा। जी हाँ, हाइड एप्लीकेशन के अंदर आपको जाना होगा इस सेटिंग के अंदर। सेटिंग के अंदर जाने के बाद इसका क्या फायदे हैं वो मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों आप एंड्रॉयड फोन तो चलाते हैं, लेकिन आपके एंड्रॉयड फोन के अंदर कुछ ऐसे आप लोग को समझ में नहीं आता या आपकी फ्रेंड आपसे मोबाइल लेता है तो क्या करता है कि आजकल जो कुछ ऐसे कमीने दोस्त होते हैं जो आपके मोबाइल के अंदर स्पाई एप्लीकेशन, कुछ ऐसे हिडन एप्लीकेशन वेबसाइट के अंदर आप जाते होंगे तो आप लोग को पता नहीं चलता है कि कौन एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया ऑटोमेटिक, आप लोग को नहीं पता होगा, लेकिन आपके एंड्रॉयड फोन के अंदर हाइड रहता है, छुपा रहता है, आइकॉन नहीं दिख पाता है और आप लोग का मोबाइल जो ना चुटकियों में हैक हो सकता है। यदि आप व्हाट्सएप पे चैटिंग करते हैं तो वो चैट कोई और पढ़ सकता है, तो आप लोग को पता नहीं चलेगा। लेकिन ये एप्लीकेशन क्या करेगा कि जो भी एप्लीकेशन हाइड होगा ना वो सारा का सारा यहाँ पे हिस्ट्री आपको दिखने को मिल जाएगा, जिससे कि आप बड़ी आसानी से उस एप्लीकेशन को डिलीट कर सकते हैं कि भाई ये एप्लीकेशन मैंने तो इंस्टॉल तो नहीं किया, और आप लोग को समझ में आ जाएगा, यहां से बड़ी आसानी से डिलीट कर सकते हैं। और दूसरा जो इसका फायदा है, दूस-, दूसरा जो फायदा मैं आपको बताने वाला जबरदस्त मैं आपको बताऊंगा जो आप बिल्कुल चौंक जाएंगे। दोस्तों यहां पे होगा डेंजर ऐप और परमिशन होगा, डेंजर ऐप परमिशन। जी हाँ दोस्तों, यदि आप प्ले स्टोर से हो या कोई और थर्ड पार्टी वेबसाइट से एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं और आप लोग को समझ में नहीं आता कि कौन एप्लीकेशन सही है, कौन ऐसा एप्लीकेशन फ्रॉड है, कौन एप्लीकेशन जो है ना स्पाई एप्लीकेशन जो आपके फोन को ट्रैक कर सकता है, आपके फोन को हैक कर सकता है, आपके फोटो को देख सकता है, कॉन्टैक्ट को रीड कर सकता है, लोकेशन को जो है ना ट्रैक कर सकता है, आप लोग को नहीं पता होगा। तो दोस्तों यहां पे आपको एप्लीकेशन जो डेंजर है नाम से ही डेंजर ऐप परमिशन होगा, तो आपको देख लेना होगा कि कोई एप्लीकेशन ऐसा तो नहीं जो आपने धोखे से हो या जानबूझ के हो, आपने परमिशन दे दिया, तो यहां से आप बड़ी आसानी से आप उसे जो है यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ओ भाई साहब, ये वाला एप्लीकेशन देख रहे हो ना, मतलब कि यार बिल्कुल खतरनाक एप्लीकेशन है जो यहाँ पे देख सकते, contact, audio, camera, location, calendar, account. ओ भाई साहब, तो इसको क्या करना है, यहाँ पे सिंपल आपको डिलीट कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पे अनइंस्टॉल कर देता हूँ ये एप्लीकेशन। मैं ये एप्लीकेशन इसलिए यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि ये एप्लीकेशन मैंने इंस्टॉल करके रखा हूँ ताकि आप लोग को समझ में आ जाए। तो इसी तरह से आपको डिलीट कर लेना होगा, ठीक है। और जो एप्लीकेशन हाइड होगा ना तो यहां से आपको डिलीट कर सकते हैं ताकि आपका फोन जो ना बिल्कुल सुरक्षित हो और बिल्कुल आपका हैक ना हो पाए, ठीक है। तो ये था दूसरा फायदा, दूसरा फीचर जो इस एप्लीकेशन के अंदर छुपा हुआ लेकिन आप लोग नहीं जानते थे। चलिए दोस्तों यहाँ पे तीसरा फायदा बता देता हूं इस एप्लीकेशन का, जो बहुत ही खतरनाक फायदा है, जो सुनने के बाद बिल्कुल चौंकने वाले हो। डिटेक्टर यहाँ पे होगा ऐड डिटेक्टर, जी हाँ, इस पे क्लिक कर देना होगा। जैसे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सारा का सारा एप्लीकेशन दिखने को मिल जाएगा और कौन कौन एप्लीकेशन कितना देर आपने यूज किया, जैसे कि एक घंटा हो पहले आपने यूज किया, दो घंटा पहले आपने यूज किया, तीन घंटा पहले एप्लीकेशन यूज किया, सारा का सारा टाइम टेबल आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ ना ऐप रन इन बैकग्राउंड। दोस्तों क्या होता है, कुछ ऐसे एप्लीकेशन है जो ऐड चलाने के लिए जो ना आपके फोन की जो प्रोसेसर होता है, रैम होता है, वो बैकग्राउंड में रन करता है। जी हाँ, तो आप लोग को पता लगाना है कि कौन से एप्लीकेशन है जो आपके फोन के अंदर मतलब कि अंदर ही अंदर मतलब बैकग्राउंड के अंदर ऐड चला करके वो तीसरा बंदा पैसा कमा रहा है, लेकिन आपका मोबाइल को मां बहन करके रख रहा है, बिल्कुल खराब करके रख रहा है, आपको पता नहीं चल रहा है। तो आपको यहाँ पे देख लेना होगा। जैसे कि यहाँ पे रेड कलर का आप देखते होंगे, यहाँ पे आपको नजर आता होगा रेड कलर का, कलर का यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे आपको काउंट जीरो, यानी कि दोस्तों इस एप्लीकेशन के अंदर कोई भी बैकग्राउंड में यहाँ पे ऐड नहीं चलता, कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पे देख रहा हूं, कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पे बैकग्राउंड में ऐड नहीं रन करता है। लेकिन क्या पता आपके फोन में ऐसा एप्लीकेशन हो जो बैकग्राउंड में ऐड को रन करवा रहा हो और आपसे पैसा कमा रहा हो और आपका मोबाइल को मतलब कि बहुत सारा नुकसान पहुंचा रहा हो। तो ऐसा जो भी एप्लीकेशन होना, सिंपल आपको क्या करना, कुछ नहीं करना, डिलीट बटन पे क्लिक करना, अनइंस्टॉल यहाँ पे कर देना होगा, ठीक है। क्योंकि ये एप्लीकेशन बिल्कुल खतरनाक था जो बैकग्राउंड में रन कर रहा था, ऐड चला रहा था, जिसको मुझे पता भी नहीं चल, चल रहा था। जी हाँ, जिस वजह से आपका मोबाइल भी खराब हो सकता है। तो ये चीज को ध्यान देखना जरूरी है जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया। चलिए दोस्तों यहाँ पे चौथा नंबर का इस एप्लीकेशन का फायदा बता देता हूं जो बिल्कुल कमाल का और यूजफुल फायदा है यदि आप यहाँ पे वाईफाई यूज करते हो तो। जी हाँ, तो जैसे मैं वाईफाई के अंदर जाता हूं, यहाँ पे अलाउ कर देना होगा, परमिशन यहाँ पे दे देना होगा। जैसे परमिशन देने के बाद दोस्तों इसका क्या फायदे हैं वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले दोस्तों इसको वाईफाई को ऑन कर देता हूं, ठीक है। इस वाईफाई का मतलब क्या है, यानी कि माई वाईफाई, यानी कि दोस्तों आप फॉर एग्जांपल कि आपके घर में जो है ना हॉटस्पॉट लगा के रखे हुए हैं और उसका वाईफाई आप अपने मोबाइल के अंदर यूज कर ले हैं, लेकिन दोस्तों क्या होता है कि आपको पता नहीं चलता है कि जिस चीज का आपने वाईफाई इस्तेमाल करे, जैसे कि आप होटल में हो या आप रेस्टोरेंट में हो या आप रेलवे स्टेशन के पास हो, जहां पे फ्री वाईफाई होता है आप कनेक्ट करके इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आप लोग को नहीं पता हो कि जो वाईफाई आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो वाईफाई को ना कितने बंदे कनेक्ट करके रखे हुआ है। जी हाँ, कितने बंदे कनेक्ट करके रखा हुआ, क्योंकि ये चीज आपको पता चल जाए ना तो क्या होगा कि आप उसका आईपी देख सकते हैं कि ये हैकर तो नहीं आपका मोबाइल को वाईफाई के जरिए से कंट्रोल तो नहीं कर सकता, वो सारा का सारा यहाँ पे डिवाइस मिल जाएगा। जैसे कि हमारे मोबाइल के अंदर ओप्पो हो गया, एक और यहाँ पे देख सकते यहाँ पे आईपी एड्रेस दिख रहा है, स्वामी का यहाँ पे हो चुका, फिर से एक और आईपी एड्रेस देखने को मिल रहा है, उसका एंटेल का यहाँ पे देख सक देखने को मिल रहा है, यहाँ पे और भी सारा यहाँ पे डिवाइस देखने को मिल रहा है। तो काफी सारा यहाँ पे डिवाइस का जो ना मैंने कनेक्ट करके रखा हूँ, दूसरे मोबाइल से वाईफाई यूज करता हूँ, मतलब ऑन करके रखता हूँ और मैं अपने मल्टीपल डिवाइस को जो ना कनेक्ट करके रखता हूँ और ये भी डिवाइस के अंदर कनेक्ट करके रखा हूँ। तो जो जो डिवाइस मेरे वाईफाई से कनेक्ट होगा ना तो मेरे मोबाइल के अंदर पूरा हिस्ट्री देखने को मिल जाएगा, उस मोबाइल का मॉडल नंबर, आईपी एड्रेस, जिससे कि आप पता कर सकते कि भाई इस वाईफाई जो मैं यूज कर रहा था कितना बंदा यूज कर रहा है, इसका आईपी एड्रेस क्या है, इसका मोबाइल मॉडल नंबर क्या है, आपको पता चल जाएगा। इससे आप सिक्योर हो सकते हैं, हैकिंग से बच सकते हैं। जी हाँ, तो ये था कमाल का फीचर जो मैंने आपको बता दिया हूं। उसके साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे और भी फायदे के बारे में बता देता हूं जो आपका माइंड को ब्लॉक करने वाला है। जी हाँ, लेकिन उससे पहले यदि आप यहां तक वीडियो देख रहे हो ना तो हैशटैग यहां पे देख रहा हूं, इस तरह से आपको कमेंट कर देना होगा ताकि मुझे पता चले कि आप अपने फोन को सिक्योर कर रहे हो। जी हाँ, हैशटैग जरूर लिखना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे और बात करें तो डेटा में जाना होगा। डेटा में जाने के बाद यहाँ पे जान सकते हैं कि आपके मोबाइल के अंदर कितना डेटा यूज किया, सारा चीज यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा। लेकिन ये कोई काम का नहीं है, लेकिन काम का है, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हो, लेकिन एक काम का है। जी हाँ, जैसे कि यहाँ पे एप्लीकेशन नजर आता होगा, लास्ट में एप्लीकेशन पे क्लिक करना होगा। जो जैसे यहाँ पे ऐप्स पे मैंने क्लिक कर दिया, जैसे ऐप्स पे क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे पहले दोस्तों इसका जो फायदा ना बिल्कुल कमाल कमाल का फायदा है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आपको दे ऐप में जाएंगे तो आपके फोन के अंदर कितना एप्लीकेशन यहाँ पे बैकग्राउंड में चला वो आपको देखने को मिल जाएगा। टाइम काउंट यहाँ पे होता होता रहेगा और यहाँ पे टाइमिंग में देखने को मिल जाएगा। उसके बाद साइज, साइज का मतलब यह है कि आप लोग जितना भी एप्लीकेशन आप अपने फोन के अंदर इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि हमारे फोन के अंदर बहुत सारा एप्लीकेशन है, आपके फोन के अंदर भी होगा, लेकिन क्या पता कि आपके फोन के अंदर स्टोरेज बहुत ही कम है, जैसे कि चार जीबी, आठ जीबी, बत्तीस जीबी, सोलह जीबी ऐसे करके स्टोरेज है, और आपके इस वजह से आप स्टोरेज को फुल करके रखते हैं इंटरनल स्टोरेज, जिस वजह से आपका मोबाइल हैंग करता है। लेकिन इसके अंदर क्या फीचर मिल जाता है, जैसे कि आप पता कर सकते हैं कि साइज में आप क्लिक करेंगे ना कि कौन सा एप्लीकेशन कितना जीबी का है, कितना एमबी का है, सारा का सारा आपको पूरा का पूरा हिस्ट्री देखने को मिल जाएगा। और यदि आपको लगता है कि भाई ये एप्लीकेशन मेरे मोबाइल के स्टोरेज काफी ज्यादा ले रहा है, बड़ी आसानी से उसे आप एप्लीकेशन को रिमूव कर सकते हो। तो काफी कमाल का फीचर है जिसका इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे और भी सारा चीज काम कर सकते हैं, जैसे कि मोबाइल को बूस्ट कर सकते हैं, अपने मोबाइल को क्लीन कर सकते हैं, जो भी जंक फाइल होता है उसे आप क्लीन कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो, जैसे कि आप मेरे मोबाइल के अंदर जो क्रोम ब्राउजर है इसका हिस्ट्री उड़ा सकता हूँ, प्ले स्टोर का हिस्ट्री को डिलीट कर सकता हूँ, Youtube का, तो जो भी चीज़ आप हिस्ट्री को उड़ाना चाहते हैं आप उड़ा सकते हैं, इससे आपका मोबाइल बिल्कुल फास्ट हो जाएगा। तो यही था मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर यही सारा फीचर, यही सारा काम जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया हूं, जो आप लोगों को काफी ज्यादा पसंद आया होगा। दोस्तों सच बात है ना, जो भी एप्लीकेशन बनाए ना बिल्कुल कमाल का एप्लीकेशन, बहुत ही खतरनाक एप्लीकेशन है, जिस वजह से आपका मोबाइल को बिल्कुल सिक्योर कर सकता है। आप जो ना हैकिंग से बच सकते हैं और आप जान सकते हैं आपके फोन के अंदर कितना कितना एप्लीकेशन, कौन एप्लीकेशन हाइड है, कौन एप्लीकेशन बैकग्राउंड एप्लीकेशन ऐड चला, सब कुछ आप जान पाएंगे। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया होगा लेकिन आप लोग को इन्फॉर्मेशन वीडियो मिला होगा। अगर आपको वीडियो चले वीडियो को लाइक कर देना, तो सब्सक्राइब करके बेल पे क्लिक करो, ऑल पे कर देना। दोस्तों फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में, अपने क्या लेकर, टेक केयर एंड गुड बाय।